मैं हूँ आकांग शाह और आज के वीडियो में मैं यूज करने वाली हूँ वीट का रेडी टु यूज फुल बॉड़ी वैक्सिंग किट सेलो स्मूथ फिनिश एट होम ये तीन सिंपल स्टेफ में काम करता है पील अपलाय पुल और आप इसको फुल बॉड़ी में कर सकते हो लाचा को पता है वैक्स फसी प्रोसेस होती है अगर आप वैक्स लाख लाखे करें तो इसको कि अपलाय करना काम तो यद्यद ओसको जय करता है तो इसको ही उसको जो करते हैं तो ङचल पार चुत भाला काम लिये ऐ ढो थीनिश हो फापिके में मैं पाउर होट शी के ऐसको वो यूज किया मैंने पर यह जो है यह बड़ा पैक है 20 स्ट्रिप्स है प्राइस की बात करों तो यह 199 रुपीज का है मैंने इसको दीमार्ट से परचेस किया और यह मुझे 120 रुपीज में सिर्फ मिला और 120 रुपीज में वैक्सिंग होना मतलब इंपॉसिबल है सिर्फ हाथ की नहीं होती है और यह तो किसे उस को यूज कर देखती हूं और देखते हैं क्या सफिशन्ट हो जाता है इन अच्य से काम करते हैं या नहीं अच्छे से क्यारा है यह सारी श्टये आटके वीडियो में देखेंगे तो अगर आप भी इसकी वेरमें जाना च़енты यह कैसे result देता है तो वीडियो को एक तक जरूर जरूर देखिएगा तो यह जो kit है इसमें ऐसे strips आते हैं और जो कि आपको ऐसे remove करना होता है और लगाना होता है तो अब मैं apply करके बताऊंगी इसको कैसे use करना है और यह जो मैं कहा रही थी ना perfect finished wipes है यह वह हैं तो जब आप अपना waxing कर लेते हो तो इसके बाद आप इससे जो भी चिप-चिप है वो remove कर सकते हैं एक बात और यह जो waxing kit है इसको आप ऐसे तो पूरी body पर कर सकते हो पर मैं कहूंगी कि इसको बहुत सारे लोग face पर भी waxing करते हैं पर इसको आप face पर apply नहीं कीजिए क्योंकि जो cold wax हो क्योंकि अगर आप face पर यूज कर रहे हो तो हो सकता है आपको कुछ problem भी हो जाए विससे इसमें ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है पर मैं गहरी हूंकि इसको face पर भी ट्राय नहीं करना और आपने back पर और neck पर hand पर underarms clean करने के लिए बिल्कुल आप इसको यूज कर सकते हैं तो मैं अपने लैक पर ट्राय कर रही हूं तो मैंने वाश कर लिए थे पैर और अच्छे दो सुखा लीजेए तो मैं तेलकम पाउदर लगा रही हूं और इसके बाद ये जो स्ट्रिप्स हैं इसको अच्छे रप करेंगे जिसे कि इसकी जो अंदर की जैल है वो मैट हो जा अच्छे स्ट्रिक कर लीजें कोई भी बबल्स नहीं रहने चाहिए और जो भी जब याफ करते हो तो जिसकी स्ट्रिप होती है उसको आप ऑपजिट डिरेक्शन में ही कीचके निकालिए जैसे कि मैं आपको वीडियो में करके बता रही हूं तो इसको पहले अच्छे से आप इसको रिमॉफ कर लीजे पेन नहीं होता है हलका फुल का पेन होता है इतना जारा नहीं होता है या फिर मैं हमेशा करती रहती हो तो मुझे तो भुबली पता नहीं चलता है तो मैं अपने परों की बैक्सिंग तो कर लिया फिया जो फिनिशिंग वाइब से उसको में जो भी चिप-चिप है वो मेरे पैरों से निकल जाए और यह वाइस भी बहुत अच्छे से पैरों को आपके मरलब जहां भी आप इपक्सिंग करते हो उसकी चिप-चिप को उसकी सारी गंदगी को बहुत अच्छे से रिमॉफ कर देती है तो देखा आपने कितना आसान है यूज करना और आसानी से आपके बाल सारे रिमॉफ हो जाएंगे कोई भी चिप-चिप-चिप-चिप की जहन्ज़एट नहीं है कुछ भी गंदगी नहीं फैलेगी और आसानी से आप अपने बालों को रिमॉफ कर सकते हैं बस एक प्रॉब्लम यह है कि इसमें लिखा यहुटा था तो यह जो किट आप लेते हों इसमें आपक में हाथ पेर और अंडर आम को निक्ता सकते हो जी जाधा आप और कहीं नहीं कर सकते हो इसके लिए आपको और ज्यादा एक और पैक परचिस करना पड़ेगा अगर फुल बॉडी पर करना चाहते हो पर इसे आप हा पर उसलिदेर में निन खरकाए कषिका हो तो देतर एकसर कर नीं तो तो आई नहींद फो सब्सक्राइब में उल्टिक कर सकते हैं आज डो अड़िक लिए आपको पसंद आया होगा पसंद आयर बी जाले हैने से लिएक शब्सप्प्सप्स्पार शेल कर लीकिया और इंस्क्राग्राम पर मुझे फॉलोगा ना बिल्कुर भी मत भूलेगा और मिलेगे नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाई बाई